तो दोस्तों ये है boAt Airdopes 161 truly wireless earbuds और आज का हमारा टॉपिक है how to use boAt Airdopes 161 earbuds. यानी कि आज की इस वीडियो में मैं आप सबको boAt Airdopes 161 के यूजेस के बारे में बताऊंगा कि कैसे इसको चार्ज किया जाता है, कैसे इसको ऑन ऑफ करते हैं, कैसे इसको पेयरिंग मोड पे लाते हैं और इसके टच कंट्रोल के क्या-क्या फीचर्स है लेफ़्ट वाले बड्स में और राइट वाले बड्स में। तो गाइस ये सारी चीज़ें मैं आप सबको इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ आप सबको बताने वाला हूँ। तो गाइस सबसे पहले मैं आप सबको इसके चार्जिंग केस की बेसिक फीचर्स के बारे में बताना चाहता हूँ। तो गाइस जैसा कि ये चार्जिंग केस है boAt Airdopes 161 को, और यहाँ इसको चार्ज करने के लिए आपको नीचे की साइड यहाँ पे आप सबको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। तो सिंपल हमने सिर्फ इसके चार्जिंग केस को ही वायर के साथ कनेक्ट करके चार्ज करना होता है। तो यहाँ पे मैं आपके सामने लाइव करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं टाइप सी चार्जिंग केबल लेता हूँ और इसके अंदर हम इसको लगा देते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे एक एलईडी लाइट इंडिकेशन भी मिल जाता है जो कि लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाता है। तो जैसे ही हमारा जो चार्जिंग केस है वो पूरा फुली चार्ज हो जाता है तो यहाँ पे जो हमारा रेड रेड लाइट है वो ब्लिंक करना बंद हो जाता है, एकदम सॉलिड रेड स्टेबल हो जाता है। इसका मतलब हमारा जो चार्जिंग केस है वो फुली चार्ज हो जाता है। तो गाइस ये तो हो गया इसके चार्जिंग केस के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं इसको Airdopes को ऑन ऑफ कैसे करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप सब इसके चार्जिंग केस को ओपन करते हो, ठीक वैसे ही आपका जो boAt Airdopes 161 है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है और ऑन होने के बाद ऑटोमेटिक पेयरिंग मोड पे भी आ जाता है। तो आप सब बिना Airdopes को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाले ही आप अपने Airdopes को इसको अपने डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हो और कनेक्ट करने के बाद इसको सिंपल बाहर निकाल के सकते हो, म्यूज़िक प्ले वगैरह कर सकते हो। और उसके बाद जैसे ही आप इसके चार्जिंग केस को वापस इसके चार्जिंग केस में रखते हो तो आपका जो ईयरबड है वो ऑटोमेटिक चार्जिंग पे आ जाता है और ऑटोमेटिक ऑफ होकर डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो जैसे हम इसके चार्जिंग केस को वापस इसके चार्जिंग केस में रख देते हैं और रखने के बाद हम जब हम इसके चार्जिंग केस को बंद करेंगे तो इस चार्जिंग केस को जैसे हम बंद करेंगे तो आपका जो boAt Airdopes 161 है वो ऑटोमेटिक चार्जिंग पे आ जाता है और ऑटोमेटिक टर्न ऑफ हो जाता है, डिस्कनेक्ट भी हो जाता है। यानी कि चार्जिंग केस में रखने के बाद आपका जो ईयरबड है वो ऑटोमेटिक ऑफ होकर डिस्कनेक्ट हो जाता है और चार्जिंग मोड पे आ जाता है। और जैसे हम इसके चार्जिंग केस को ओपन करते हैं तो हमारा जो ईयरबड्स है वो ऑटोमेटिक ऑन होके पेयरिंग मोड पे भी आ जाता है। तो गाइस ये तो हो गया इसके ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ के बारे में और पेयरिंग मोड पे। अब हम इस दोनों ईयरबड्स को बाहर निकाल लेते हैं और अब हम बात करेंगे दोनों ईयरबड्स के टच कंट्रोल के क्या-क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहले जब आप इसके ईयरबड्स को बाहर निकालते हो तो यहाँ पे आप सबको एलईडी लाइट इंडिकेशन भी देखने को मिल जाता है, जिससे कि हमें पता लगता है कि हमारा जो ईयरबड है वो ऑन है, कनेक्टेड है और पेयरिंग मोड पे है। तो यहाँ इसके फ्रंट साइड की तरफ यहाँ पे आप सबको इसमें टच कंट्रोल मिलते हैं। तो लेफ्ट वाले टच कंट्रोल में क्या-क्या फीचर्स है और राइट वाले टच कंट्रोल में क्या-क्या फीचर्स है, ये मैं आप सबको इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ बताने वाला। तो गाइस सबसे पहले मैं आप सबको boAt Airdopes 161 के राइट साइड के टच कंट्रोल के फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो गाइस इस पर आप जब सिंगल टच करते हो तो आप कॉल को रिसीव कर सकते हो एंड डबल टच करने से कॉल को रिजेक्ट कर सकते हो। और सेम ऐसा ही अगर आप इस पर सिंगल टच करते हो तो आप म्यूज़िक को प्ले और पॉज भी कर सकते हो एंड अगर आप इस पर डबल टच करते हो तो सॉन्ग को नेक्स्ट कर सकते हो। और इसके ऊपर आप टच एंड होल्ड करके रखते हो तीन सेकंड के लिए तो इसका जो वॉइस असिस्टेंट है उसे आप एक्टिवेट कर सकते हो। तो गाइज़ अब हम इसके लेफ़्ट साइड के टच कंट्रोल के फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे भी आप जस्ट सिंगल टच करने से आप कॉल को रिसीव कर सकते हो और डबल टच करने से कॉल को रिजेक्ट कर सकते हो। एंड सेम आप सब सिंगल प्रेस करने से म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हो एंड अगर आप डबल टच करते हो तो सॉन्ग को प्रीवियस कर सकते हो। और अगर आप इस पर भी टच एंड होल्ड करके रखते हो तीन सेकंड के लिए तो आप इसमें भी वॉइस असिस्टेंट एनेबल कर सकते हो। तो गाइज़ ये तो हो गए दोनों ईयरबड्स के टच कंट्रोल के फीचर्स के बारे में। तो गाइज़ अब हम बात कर लेते हैं boAt Airdopes 161 को रीसेट कैसे करते हैं। तो गाइज़ मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं आप सबको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप सब चाहो तो वहाँ से डायरेक्ट इसको देख सकते हो कि कैसे आप सब boAt Airdopes 161 को रीसेट कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आप सबको boAt Airdopes 161 से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।